कार्यक्रम में श्रोताओं, हमारे आज के मेहमान हैं वरिष्ठ दंत रोग विशेषज्ञ डॉक्टर कार्तिकेय कसारिया और आज आपसे बातचीत का विषय रहेगा root canal treatment. Doctor Kartikeya Kasaria, कार्यक्रम में आपका बहुत बहुत स्वागत है।
नमस्कार।
डॉक्टर कार्तिकेय कसारिया, दांतों की हमारे शरीर में बहुत ही महत्वपूर्ण भूमिका है, लेकिन यदि दांतों में किसी प्रकार का संक्रमण हो जाता है तो तरह तरह की परेशानियां सामने आती हैं और अक्सर लोग कहते हैं कि दांतों में कीड़ा लग गया है और ये बात भी होती है कि आरसीटी कराना पड़ेगा। तो बताएं हमारे श्रोताओं को कि ये दांतों में जो संक्रमण हो जाता है या जिसे आम तौर पर हम कहते हैं कि कीड़ा लग गया, ये क्या है?
जी, मैं सबसे पहले अपने श्रोताओं से ये कहना चाहता हूँ कि हम अक्सर अपने दांत को जो सबसे one of the most important part है हमारे शरीर का, हम उसको इग्नोर कर जाते हैं। जब तक वो एकदम दर्द की स्थिति में और या एकदम परेशान हो जाते हैं, तब वह जाते हैं अपने डेंटिस्ट के पास, करीबी डेंटिस्ट के पास। मैं अपने श्रोताओं को सबसे पहले ये कहना चाहता हूँ कि अगर आपको दांत में कभी भी हल्का फुल्का दर्द या कुछ होता है तब तो जाना ही चाहिए, लेकिन रेगुलरली अपने डेंटिस्ट के पास तीन से छः महीने के इंटरवल में, अंतराल में आपको विजिट करना चाहिए। आपने मुझसे पूछा कि दांतों में कीड़ा लग जाता है, ये एक्चुअली होता क्या है, हमारे मुख में, हमारे मुंह में हमेशा बैक्टीरिया प्रेजेंट रहते हैं। होता क्या है कि जब हम मीठी चीज़ें या चिपकने वाली चीज़ें या जैसे आजकल जंक फूड चल गया है, इसका चलन बहुत हो गया है, ये जब दांतों से चिपक जाता है कि हमने जब खाना खाया या हमने कुछ जंक फूड खाया, जो चिपकने वाली चीज़ें हुई, मीठे चीज़ें हुई जैसे चॉकलेट, टॉफ़ी, उसके बाद हमने कुल्ला नहीं किया या ब्रश नहीं किया और ये चिपकी रह गई, तब जो है बैक्टीरिया उन पे अटैक करते हैं और उनको खाना शुरू करते हैं। उसके साथ साथ वे अम्ल प्रोड्यूस करते हैं, एसिड प्रोड्यूस करते हैं, जिसके वजह से दांतों में कीड़ा लग जाता है, जिसे हम कहते हैं कि दांतों में कीड़ा लग गया। पर एक्चुअली होता क्या है कि दांत का जो तह है, जो परत है, वो खराब होने लगती है। जो हमारा दांत जो है वो तीन हिस्सों में बना हुआ है, तीन सतह हैं उनके। सबसे ऊपर जो लेयर होती है वो है एनामल, उसके बाद डेंटीन, उसके बाद पल्प चेम्बर होता है। जब ये एसिड जो होता है, बैक्टीरिया जब एक्ट करता है तो ये लेयर्स को खराब करना शुरू करता है। सबसे पहले पेशेंट जो है वो कंप्लेन करता है कि उसको ठंडा गर्म लगना शुरू हो रहा है या मीठा शुरू होता है, दर्द लगने लगता है, मीठा लगने लगता है। पर जब उसको दर्द शुरू होता है, मतलब ये समझ लीजिए कि पल्प चेम्बर तक वो इन्फेक्शन पहुंच गया है और अब जो है उसका डॉक्टर या जो डेंटिस्ट है वो एडवाइस करेगा कि आप आरसीटी करवाइए। आरसीटी बेसिकली है रुट कैनाल ट्रीटमेंट। उसमें जो है हम जो पल्प चेम्बर जो होता है जहाँ वो इन्फेक्टेड हो गया है उसको हम निकाल देते हैं।
डॉक्टर कसारिया, ये पल्प का जो संक्रमण है इसके खास लक्षण क्या हैं?
शरीर में कभी भी जब चोट लगती है या इन्फेक्शन होता है तो सूजन आती है, ये सबसे पहली चीज़ होती है। शरीर में कोई भी अंग होता है, जैसे फॉर एग्जांपल हमें पैर में या हाथ में जैसे चोट लगती है तो हाथ सूज जाता है, लाली आ जाती है। पर जब पल्प चेम्बर में जब इन्फेक्शन होता है या जब पल्प तक होता है, जो मैं कह रहा था जैसे दांत की जो तह है, जो सबसे बीच वाली है, सबसे अंदर की जो तह होती है, उसमें इन्फ्लेमेशन आता है तो उसको फैलने के लिए, उसमें सूजन तो आती है पर उसको फैलने के लिए जगह नहीं मिलती, सूजती नहीं है वो, और वो टकराता है दांत के हार्ड सरफेस पे, और उसको क्योंकि जगह नहीं मिल रही फैलने के लिए, इसीलिए हमें दर्द शुरू होता है। और जो लिक्विड्स जो प्रेजेंट होते हैं दांत के अंदर, वो ऊपर नीचे मूव करना शुरू करते हैं, जिसकी वजह से दर्द शुरू होता है।
जी, तो इस दर्द के प्रकट होने के साथ ही हम डॉक्टर के पास जाते हैं और वो आरसीटी कहता है कि आरसीटी करवाएँ।
जी।
ये आरसीटी बेसिकली एक उपचार की प्रक्रिया है, थोड़ा बताएँ इसमें क्या-क्या किया जाता है?
बहुत ही अच्छा सवाल है ये। एक्चुअली दांत जो है वो एक इकलौता ऐसा अंग है हमारे शरीर का जो मरने के बाद भी, मैं मरना इसलिए कहना उसको हम डेड कर देते हैं दांत को आरसीटी के बाद, तो वो अपना काम तब भी करता है दांत, वो चबाने के तब भी काम आते हैं। और आरसीटी के बाद आपका डेंटिस्ट जो है वो आपसे ये ज़रूर कहेगा कि उस पर कैप चढ़ाएँ या क्राउन लगवाएँ। वो इसीलिए कहते हैं कि वो मजबूती और बन जाए दांत की, वो इसीलिए आपको ये सजेस्ट करते हैं। और आरसीटी हम इसीलिए करते हैं कि हमें जो इन्फेक्शन है उसको निकालना है और वो जो सूजन आई हुई है वो हटानी है।
जी, तो इसके लिए किस तरह के प्रोसीजर होती है? क्या शुरू में कुछ दवाएँ दी जाती हैं संक्रमण को दूर करने के लिए, सीधे ही आप प्रक्रिया शुरू कर देते हैं?
मोस्टली अगर बहुत ज़्यादा इन्फ्लेमेशन है या बहुत इन्फेक्शन है और पस निकल रहा है तो कभी-कभी हम एंटीबायोटिक्स प्रिस्क्राइब करते हैं, एंटीबायोटिक्स देते हैं, उसके बाद रूट कनाल करते हैं, या हम अगर हमें ठीक लगता है कि आरसीटी कर सकते हैं तो हम आरसीटी डायरेक्ट कर सकते हैं। आरसीटी दो टाइप की होती हैं। एक होती है कि हम सिंगल स्टेज में भी कर सकते हैं कि एक ही बार में मरीज आया, हमने आरसीटी कर दिया उसका सिंगल सिटिंग और हमने भेज दिया, या हम आरसीटी चार पांच सिटिंग्स में कंप्लीट कर सकते हैं। पहले टाइम में जो था हम लोग मैनुअली करते थे आरसीटी को, हैंड इंस्ट्रूमेंट्स यूज़ करते थे। अब क्योंकि अब टेक्नोलॉजी बढ़ गई है तो हमारे पास मशीनें आ गई हैं, नए टेक्नोलॉजीज आ गई हैं और एक्सरेज भी अब हमारे डिजिटल हो गए हैं, तो अब आरसीटी करना सिंगल सिटिंग में बहुत आसान हो गया है। उससे फ़ायदा ये हो गया है कि पेशेंट को भी ज़्यादा पेशेंस की ज़रूरत नहीं पड़ती, वो बार बार आए परेशान हो, और दूसरी चीज़ सिंगल सिटिंग में हो जाता है और काम जल्दी हो जाता है।
जी, तो इलाज के बाद किस तरह की देखभाल की ज़रूरत होती है?
इलाज के टाइम जो है, जब आप आरसीटी कर रहे हैं आपको ध्यान रखना है कि आफ्टर एवरी मील, मतलब हर बार जब भी आप खाना खाते हैं, कुछ भी आप खाने की चीज़ लेते हैं, उसके बाद आपने कुल्ला करना है, अपने ओरल हाइजीन को मेंटेन करना है, ब्रशिंग ठीक से करना है, और साथ में आपको ये ध्यान रखना है ड्यूरिंग आरसीटी कि आप बहुत हार्ड चीज़ों को अवॉइड करें, उसको ना खाएं, क्योंकि उसमें दांत टूटने का डर रहता है।
हाँ, वो तो तरल चीज़ें ज़्यादा लें।
जी।
आरसीटी के दौरान डॉक्टर साहब क्या एनेस्थीसिया का प्रयोग भी किया जाता है? क्योंकि कई बार पेशेंट घबराता है कि दांत में ऑपरेशन होना है, तो एनेस्थीसिया क्या वास्तव में प्रयोग करते हैं आप?
जी, एनेस्थीसिया हम यूज़ करते हैं। एनेस्थीसिया अलग अलग टाइप के होते हैं। एक होता है लोकल एनेस्थीसिया और एक होता है जनरल एनेस्थीसिया। मोटा मोटा जो दो टाइप के होते हैं, और भी होते हैं, पर बेसिकली जब हम बात कर रहे हैं डेंटिस्ट्री के बारे में तो हम लोकल एनेस्थीसिया का ज़्यादा प्रयोग करते हैं। वो हम इसलिए यूज़ करते हैं क्योंकि हम चाहते हैं कि पेशेंट जो है बेहोश ना हो, वो होश में रहे और प्रोसीजर इतना टाइम टेकिंग नहीं होता है। तो इसलिए ये प्रोसीजर्स हम लोकल एनेस्थीसिया में ही करते हैं कि जो पर्टिकुलर जो दांत है या पर्टिकुलर एरिया जिसमें हम काम कर रहे हैं वही सुनो।
जी। कार्यक्रम के बीच में आपने बताया था कि आरसीटी के बाद कैप लगाने की सलाह दी जाती है और कई तरह के कैप्स की बात डॉक्टर करते हैं, तो ये क्या है, इसका क्या उपयोग है? जैसे क्राउन की बात भी आप कर रहे थे।
जी, कैप और क्राउन एक ही चीज़ है। कैप हम बताते हैं अपने लोगों को जिससे उनको समझ में आए। कैप बेसिकली क्या है कि हम एक ऊपर से एक कवच दे रहे हैं दांत को, उसको और मजबूती देने के लिए। क्राउन हम डेंटिस्ट उस चीज़ को क्राउन कहते हैं। क्राउन हम इसलिए देते हैं कि वही मजबूती आए एक तो दांतों में, और ये अलग अलग मटेरियल के बनते हैं। सबसे बेसिक जो हम देते हैं वो होता है मेटल का। उसके बाद एक मेटल फ्यूज्ड विद सिरेमिक आता है, जिसपे मेटल होता है, उसके ऊपर एक सफ़ेद सिरेमिक, बिल्कुल जो दांत से देखने जैसा लगता है वैसे ही एक लेयर होती है उसके ऊपर सिरेमिक की। और तीसरा जो क्राउन होता है वो होता है ऑल सिरेमिक, मतलब उसमें पूरा पूरा सिरेमिक और पोर्सिलेन का वो बनता है।
तो इनमें क्या अंतर है और क्या कोई भी लगाया जा सकता है? और हम धनराशि की बात भी करेंगे, कितना पैसा लगता है?
सबसे बेसिक जो सबसे आप कहेंगे कि जो सबसे सस्ता और इकोनॉमिकल जो पड़ता है वो आपका मेटल क्राउन पड़ता है। पर उसमें जो कमी है वो ये है कि वो थोड़ा एस्थेटिक नहीं लगता। एस्थेटिक से मतलब मेरा है कि वो दांतों जैसा नहीं दिखेगा, क्योंकि जैसे मैंने कहा कि वो मेटल है तो बिल्कुल लोहे जैसा दिखेगा आपको, या सिल्वरिश टाइप का दिखेगा, चांदी जैसा लगेगा आपको। उसके बाद जो आपका पीएफएम जो मैंने बताया, पोर्सलिन फ्यूज्ड मेटल क्राउन जो है, उसमें थोड़ा एस्थेटिक्स आ जाते हैं, लेकिन तब भी उसमें थोड़ा बहुत जो है कालेपन मेटल का शेड आता है। और सबसे जो महंगा जो है वो है ऑल सेरामिक। उसमें क्या है, वो बिल्कुल एस्थेटिक लगता है और सुंदर भी लगता है, बिल्कुल दांत जैसा दिखता है, पर उसमें बस एक कमी ये हो जाती है कि थोड़ा बहुत अगर आप कहें तो उसमें स्ट्रेंथ की कमी आ जाती है। इसीलिए हम जो ऑल सेरामिक्स जो हैं, हम एंटीरियर के दांत में, मतलब सामने के दांत में, जो आपके मुस्कुराने वाले जो दांत जो दिखते हैं, उसमें हम प्रिस्क्राइब करते हैं, उसमें हम कहते हैं उसमें लगाइए। और पोर्सलिन फ्यूज्ड मेटल क्राउन हम पीछे के दांतों में बोलते हैं।
क्या एक आम आदमी की रीच में है ये जो पैसा इसमें लगता है?
बिल्कुल है, बिल्कुल है।
तो डॉक्टर साहब, ये तो बात रही आरसीटी की। आरसीटी की स्थिति क्यों आए, हम पहले से किन बातों का खास तौर से ध्यान रखें?
मैं अपने श्रोताओं से गुजारिश करना चाहता हूँ, जैसे कि मैंने कार्यक्रम के शुरुआत में भी मैंने यही कहा था कि जब भी आपको दर्द हो तो उसको निग्लेक्ट ना करें, उसको ज़रूर से आप अपने डेंटिस्ट के पास जाएँ, आप कंसल्ट करें, दिखाएँ अपने दांत को और रेगुलर अंतराल में, इंटरवल्स में, तीन महीने के दौरान या छः महीने के डिफरेंस में आप अपने डेंटिस्ट को ज़रूर विजिट करें, अपना चेकअप कराएँ रेगुलरली, क्योंकि अगर हम अर्ली स्टेजेस में कोई भी बीमारी पकड़ लेते हैं तो उसका इलाज भी उसके अकॉर्डिंगली जल्दी हो जाएगा, जो डैमेज हो रहा है वो भी कम होगा और जो इलाज भी जो है वो कम से कम रहेगा। अब जैसे आप देखिए, अगर थोड़ा बहुत कीड़ा लगा है या कुछ है तो हम फिलिंग से उसे ठीक कर सकते हैं, उसमें आपके खर्चे भी कम होते हैं और सबसे बड़ी बात यह है कि आपका जो टूथ स्ट्रक्चर है, दांत है, वो बच रहा है, मजबूती बनी रहेगी।
अंत में हमारे श्रोताओं को बताएँ कि दांतों की जो सफाई है उसके लिए किस तरह से ब्रश का इस्तेमाल करें, ब्रश की क्या महत्ता है और टूथपेस्ट की क्या महत्ता है और ब्रशिंग का जो स्टाइल है वो थोड़ा बताएँ हमारे श्रोताओं को।
सबसे पहले जो ब्रश यूज़ करना चाहिए, हमें सॉफ्ट से मीडियम ब्रश यूज़ करना चाहिए, रेगुलरली दो बार ब्रशिंग करनी चाहिए, टूथपेस्ट का इस्तेमाल करना चाहिए और माउथ वॉशेस का इस्तेमाल करना चाहिए, डेंटल फ्लॉस का इस्तेमाल करना चाहिए। डेंटल फ्लॉस एक धागे जैसा होता है जिसपे एक वैक्स की परत जमी होती है, उसको हम यूज़ करते हैं दांतों के बीच में जैसे खाना फंसता है तो दांतों के बीच में उसको धागे को हम चलाते हैं, उससे वो खाना निकल जाता है। तो ये तो हमारी सफाई की चीज़ें हो गई। ब्रशिंग जो है हमें दो बार रेगुलरली करना चाहिए, एक सुबह एक रात को सोने से पहले। ब्रशिंग हमें गोल गोल करनी चाहिए, हर दांत के सरफेस पे करना चाहिए। शुरुआत हमें पीछे से करना चाहिए, 45 डिग्री के एंगल में, त्रिकोण में हमें एंगल बनाना चाहिए ब्रश का, उसको हमें आगे पीछे चलाना चाहिए। एक बार में तीन दांत पे कंसंट्रेट करें, तीन दांत पे, फिर हम नेक्स्ट तीन दांत पे आए, ऐसे करना चाहिए। जैसे ऊपर के दांत हैं तो उसका मोशन सर्कुलर करेंगे और नीचे की तरफ करेंगे कि हम गिरा रहे हैं जैसे नीचे की तरफ, और जब नीचे के दांत कर रहे हैं तो हमें ऊपर की तरफ हमें निकालना है और चलाना है ब्रश को।
तंबाकू सेवन, गुटखा, ये दांतों को किस हद तक खराब कर सकते हैं?
नशा हमारे देश में और हमारे यंग जनरेशन में बिल्कुल घुस चुका है और मैं सब अपने श्रोताओं से कहूँगा कि इससे लाभ कम और हानि ज़्यादा है। कैंसर ऐसी बीमारी है जो अभी तक जिसका कोई इलाज नहीं आया है, लाइलाज बीमारी है और आप खुद जो सेवन कर रहे हैं उनको तकलीफ तो दे ही रहा है, साथ में उनके परिवारजन और आसपास के लोगों को भी इफेक्ट कर रहा है।
जी, तो तंबाकू जो हम चबा के खाते हैं वो नुकसानदेह है पूरी तरह से, दांतों के लिए किस तरह से नुकसानदेह?
बिल्कुल बिल्कुल। दांतों पे एक तो वो स्टेन्स तो प्रोड्यूस कर ही रहे हैं, उसके अलावा जो है आपके जो मुंह के जो सेल्स हैं, टिश्यूज हैं और जो आपका जो सरफेस है आपके मुंह की, वो बहुत सॉफ्ट होती है। उस पे जब ये एसिड और ये केमिकल्स एक्ट करते हैं तो आपके टिश्यू को डिस्ट्रॉय कर रहा है और आप देखेंगे कि जो यूज़ कर रहे हैं उनमें सफ़ेद टाइप के कुछ लाइनिंग आ जाएगी, पैचेस आ जाते हैं, मुंह का खुलना बंद हो जाता है।
आप अपने नॉर्मल आम जो दिनों में जो चीज़ें कर रहे हैं, जैसे फॉर एग्जांपल आप ठीक से मुंह नहीं खोल पाएंगे, आप खाना नहीं खा पाएंगे ठीक से, और फिर अगर जैसे उसमें कुछ मांस आ गया, फिर वो ग्रोथ होने लगती है, उससे भी कई दिक्कतें आने लगती हैं।
तो डॉक्टर कार्तिकेय कसारिया, आज आप हमारे स्टूडियोज़ में आए और आपने बहुत ही महत्वपूर्ण जानकारी हमारे श्रोताओं के साथ साझा की कि रुट कैनाल ट्रीटमेंट क्या है और ये जो प्रक्रिया है कितनी ज़रूरी है दांतों को बचाने के लिए। आकाशवाणी स्टूडियोज आने पर आपका बहुत बहुत धन्यवाद। नमस्कार।
धन्यवाद, थैंक यू, नमस्कार।